जिग्यासों मित्रों बहुत बहुत अभिनंदन है आपका हमारे चैनल दिव विस्रजन स्पिरीच्वल में जैसा कि आपको पुर विदित है कि परतेक दिवस रात्री नौ बजे हम यहाँ पर लाइव सेशन लेकर लाइव चर्चा लेकर उपस्तित होते हैं और सभी मिलकर चर चल रही है और आज का विशय है ओंकार उपास्तना का रहस्य तो मित्रों प्रश्ण उपनीशत पर चर्चा करते हैं वे चार प्रश्णों तक जैसे कि छे प्रश्णों तक की चर्चा वहाँ पर है छे रिशियों के द्वारा तो उसमें हमने चार प्रश्णों तक की चर्चा कर ली है चौथा प्रश्ण जो कि सुर्यायनी रिशी के द्वारा गर्ग गोतर में जनम लेने वाले गार्ग रिशी के नाम से जाने जाने वाले सुर्यायनी रिशी के द्वारा भगवान पिपलाद से यह प्रश्ण किया गया था कि इस मनुष्य शरीर में कौन सोता है कौन जागता है और कौन सपन देखता है कौन सुख का अनुभाव करता है और कौन सारे देवता जो हैं इस शरीर के अंदर वो किस पर आश्रित हैं, किस में इस्थित हैं तो महर्शी पिपलाद ने उत्तर दिया कि इंद्रियां ही सोती है प्रान पंच प्रान जागते हैं, प्रानों का जो विभाग है वह जागता है मन स्वपन देखता है जीवात्मा और जो अनुभाव करता है सुख का वह जीव ही है जो अनुभाव करता है सुख का दुख का और निद्रा अवस्था में जो सुख का अनुभाव करता है अपनी मूल इस्थती में पहुँचकर वह भी जीव ही है और यह सारे जीव हो चाहे प सब की स्थिति कहां पर है इन्हें सब की स्थिति आत्मा में हैं सब आत्मा में आश्रय प्राप्त करते हैं इस प्रकार से बताएगे उत्तर देते हुए तो कल हमने इस पर विशे सुर्प से चर्चा किये थी अगर आपने ना सुना हो तो निश्य ही पिछले विडियो में जाक कि सोने वाला कौन, जागने वाला कौन, सपन देखने वाला कौन, सुक भोगने वाला कौन और सब किसमे इस्थित हैं, इन्हें पांच प्रशनों का उत्तर दिया गया, अब पांचवा प्रशन, ये चौथा प्रशन था, कल जो हमने दिया, अब पांचवे प्रशन पर आज हम चर्चा करेंगे तो पांचवा प्रश्ण के जो प्रश्ण करता है वह रिशी सत्यकाम है शिवी पुत्र सत्यकाम तो रिशी सत्यकाम क्या प्रश्ण करते हैं मित्रों उस पर आज हम विचार करेंगे और कैसे प्रश्ण करते हैं उनका प्रश्ण क्या है सुनी अत हैनम शैब् उसके बाद इन ख्याती नाम महर्शी पिपलाद से ख्यात नामा एक प्रसिद्ध महर्शी है शैब्यह सत्यकाम शिवीपुत्र सत्यकाम नाम से जाने जाते हैं उन्होंने भगवान पिपलाद से पूछा कि हे भगवन मनश्यों में से जो कोई भी है मिर्त्यु परियंत उस ओमकार का सदा भली भाती ध्यान करता है वह उस उपासना के बल से किस लोग को प्राप्त होता है कि लोगों को वह निसंदे जीत लेता कि लोगों पर उसको विजय प्राप्त होता है तो मुझे ओमकार उपासना का रहस से बताईए तो सत्यकाम, शिवीपुत्र सत्यकाम, रिशी सत्यकाम ने भगवान पिपलाद से क्या पूछा कि है भगवन इस मनुश्य शरीर में ओमकार की उपासना करने वाले जो साधक है वो किन लोकों को जीत लेते हैं और किन लोकों की प्राप्ती करते मुझे इस ओंकार उपासना का रहस समझा दिए तो इस प्रकार से महर्शी से प्रश्ण पूछा गया है और महर्शी इसका उत्तर देते हुए क्या कहते हैं तस्मे से हो आच एतद्वई सत्यकाम परमम चापरम चाब्रम्मा यदोंकारह तस्मान द्वीद्वाने ते नई दिवायतने नयक तरमनवेती उस से अउनपरश्ड महरशी ने कहा पिप्लाद में कहा है सत्यकाम निश्य ही यह जो ओंकार है यह परमकरम्म भी है और आपरम कारोअ इस परकार का ज्यान रखने वाले जो जांते कि दो ब्रह्म, दो प्रकार के ब्रह्म, दो प्रकार के वास्तों में ब्रह्म नहीं होते, ब्रह्म एक ही है, एक प्रकार की अभिव्यक्ति को यहां अपरम ब्रह्म कहा जा रहा है, है तो परम ब्रह्म ही, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति है जिसे अपरम ब्रह्म कहा जा रहा है, कैसे इ इसलिए इस प्रकार ज्ञान रखने वाला मनुष्य परंब्रम्ह और अपरंब्रम्ह के रहस्य को जानने वाला इस एक ही अवलंब से अर्थात ओंकार के अवलंब से ओंकार उपासना रूपी अवलंब से अपर और परंब्रम्ह किसी एक का अनुसरन करता हुआ वह प्राप्त उसी के बारे में कहा जा रहा है पर और अपर दोनों के अपर ब्रह्म क्या अपर ब्रह्म क्या यह जो देख लिए अपर ब्रह्म क्या होता है तो यह जो ब्रह्म का विराट स्वरूप जो जगत रूप है वही अपर ब्रह्म भी है तो पर ब्रह्म है और उन पर ब्रह्म के प्र प्रुचभ अभिव्यक्त विवर्थ होने कि मेनिफेस्टेटेट है इसमॉच अर्थात जो इंद्रियों से हम जो जगत देखते हैं यहां अपर-ब्रह्म कहा जाएगा इसको ज्यादा तरह हम इसको माया कह देते हैं माया कह लेते हैं या प्रकृती कह लेते हैं लेकिन विदान्त विचारधारा के विवर्त वादसद्धान्त के अनुसार सबकुछ ब्रह्म का विवर्त है इसलिए माया भी तो ब्रह्म का ही विवर्त हुआ ना इसे लिए इस विराट रूप जगत को इस ब्रमांड को ही अपरब्रह्म कहा जाता है ठीक है और परब्रह्म जो परब्रह्म है जो सुक्ष्म है इंद्रियों से परे है उसके लिए परब्रह्म शब्ड का ना प्रयोग होता तो ओमकार में सबसमाई हुए है उंकार में प्रब्रहम्ड में भी monkey यह मांडु के उपनीशद में और बिस्तार से कि ओमकार की तीन मात्राओं को क्या कहा गया है कि पहरी मात्रा इस वैश्वा नर्जगत के लिए बताया गया है, दूसरी मात्रा सुक्ष्म लोग, स्वप्न लोग के लिए बताया गया है, और तीसरा जागरत, और ओंकार उससे भी बर्द्चतुश्पाद है, तूरी आवस्था के लिए वहाँ वर्णन आता है, तो इस प् कुछ समाया हुआ है, परब्रम जो परब्रम है, और अपरब्रम जो प्रगट रूप में जगत, विराट रूप में यह जो संसार हमें दिखाई दे रहा है, ब्रहमांड, वह सब अपरब्रम की श्रेनी में आएगा, चलिए, आगे क्या कहते हैं भगवान पिपलाद, उस प अर्थात, वह उपासक यदि एक मात्रा से युक्त होकर ओंकार का भली भाति ध्यान करें तो वह उस उपासना से ही अपने धे की और प्रेदित किया हुआ शिग्र ही पिर्थवी में उतपन्न होता है, उसको रिगवेद की रिचाएं मनुष्य शरीर प्राप्त करा देती है क्योंकि वह इस जगत तक ही उसकी सीमा है, पर्थम पद की बात की जारी है औंकार का जो पहला पद है ठीक है तो पहली मात्रा है है, उसके बारे में यहाँ पर मात्रा शब्द का प्रेजग है, मांडू को प्रिशचन पद शब्रस बेज़े तो मनुष्य शरीर उसे मिल जा करता है जो प्रफम मात्रा का उच्चारन करता है उसका अभ्यास करता है उसका ध्यान गरता है यूब्समा करता है उसे परप्रम्म की महिमा Ripken कांने लग जाता है कहने का तक पर यहां पर पर यह पिर आगे कहते हैं अथ यदी दो मात्राओं से युक्त अच्छी प्रकार ध्यान करता है तो मनोमय चंद्र लोग को प्राप्त होता अगर मान लिजिए कि वह दो मात्राओं का पहला तो एक मात्रा करने वाला प्रत्वी लोग पे मनुष्य जीवन प्राप्त करता फिर अपनी साधना तपस्या से वो परब्रम्ह को भी जान लेता दो मात्राओं की तपस्या करने वाल साधना करने वाला ध्यान करने वाला उसकी क्या गति होगी वह जो है इस संसार को जानने के साथ साथ प्रत्वी लोग को जानने के साथ मनों लोक जो सुक्ष्म लोक है जो चंद्र लोक है उसको भी मनों मैं चंद्र लोक चंद्र मा मन का ही कारक है तो मनों मैं चंद्र लोक वा एश्वरे का अनुभाव करता है यहां पर एश्वरे क्या है एश्वरे है सिद्धियां अश्ट सिद्धियों को एश्वरे कहा जाता है तो वह क्योंकि उसके अंदर वैसी सिद्धियां आ जाती है कि सुक्ष्म जगत पर उसका नियंत्रण उसका ज्यान उसे हो जाता है मनो मै लोग का तो उससे संबंदित जो सिधियां है ऐश्वर हैं तो में सिधियों को प्राप्त कर लेता है दूसरे मातरा का अभ्यास करने वाला ठीक अब क्या कहा जा रहा है यह पुनरेतं थ्रीमात्रेनों मित्ते तेनाय वाक्ष्वरेन परमंपुरुषम भिध्याईत सा ते जसी सुरिय संपन्न यथा पादो दरस्त्वचा विनिर्मुच्चित एवं हा वैसा पापमना विनिर्मुक्त सा साम प्रात्परम्पुरुषयम पुरुषमिक्षते तदे तव श्लोकव भवता है परन्तु जो तीनों मात्रा वाले ओंकार का ध्यान करता है इस अक्षर के द्वारा ही इस परम्पुरुष का निरंतर ध्यान करता है के जो में सुर्य लोक को प्राप्त होता है जिस प्रकार सर पापों से सरवता मुक्त हो जाता है वह सामवेद की शृतियों द्वारा उस ब्रह्म लोक में ले जाया जाता है अर्था उसे ब्रह्म प्रूप की प्राप्ति होती है जो तीनों मात्राओं का सही से ध्यान करता है परंता उसे अत्यंत स्रेष्ट शरीर रूप नगर में रहने वाले अंतरयामी परंप़ुरुष प्रोशुप्त म को सांप्षात कर लेता है में इस में कोई संशpolitik से यह Uhr करले वर प्रवर्दन क्या है वंकार नहीं सक रहें प्रत्षम लोग मनुष्य जीवन और फिर वह साधना करके परण को जाने को मात्रा और जो मनो मैं लोग है ऑनके रहस्यों को जान लेता है एश्वरे को प्राप्ति करता है तीनों मात्राओं से वो करने वाला मनुष्य जीवन सिध्धियों सब को प्राप्ति करते हुए शंद्र लोग के एश्वरे को प्राप्ति करते हुए वह ब्रह्म लोग की भी प्राप्ति कर लेता है तो आगे यही कह गोग किया गया है एक दूसरे से ही संयुक्त रहकर प्रयुक्त की गई है या प्रिधक प्रिथक एक-एक धे के चिंतन से इनका पुर्ण तया मात्राओं का प्रयोग किया जाने पर उस प्रमेश्वर को जानने वाली विजलित नहीं होते जो पूर्ण आध्य ऐसे प्रयोग कर प्रयोग करते हैं वह इसका प्रयोग करने वाले और उनका धे सअनसार जिन इनका धे सिद्धियां हैं शक्तियां हैं ऐसी धे से जो उमकार की उपासना करते हैं वहां मृत्यु युक्त ही हैं चाहे वो चंद्रलोक में चले जाएं सुर्य लोक में चले जाएं वहां मृत्यु युक्त हैं उनका मृत्यु निश्चित है यहां इस्थिती उनकी बनती है ठीक है यह व्याक्या यहां पर की जा रहे परंतु अब आगे कहते हैं अंतिमिस लोक में इन प्रश्णों का उत्तर देते हुए रिगभी रेतम यजूर भिरंतरक्षम साम भिरियत तत्कवयो वेदयनते तमोंकारे नईवाय तने नानवेती विद्वान यतक्षान तमजरम मृतम भयं परमचेती रिचाओं द्वारा इस मनुष्य लोक में यजूर भी अंतरिक्षमें साम शुर्तियों द्वारा उस ब्रह्म लोक में जिसको ज्यानी जन जानते हैं विवेक शिल साधक केवल ओंकार रूप अवलंबन के द्वारा ही उस परब्रम पुरुशत्तम को प्राप्त कर लेता है जो परम शांत अरा रहित अमृत रूप है मृतू रहित अमृतम मत्म मृतू रहित अभयम भय रहित और परम इती सर्वस्रिष्ट है परम है परम से भ वर्णन्किया जा रहा है कि यह साथ स्लोकों में इस प्रश्ण का उत्तर दिया पर्थम वह कहां से शुरू होते हैं कि ऑंकार क्या है तो ऑंकार पर और अपर ब्रह्म संपन्य है ओंकार की उपासना में परब्रम भी है अपरब्रम भी अपरब्रम यह संसार यह विराट रूप जो ब्रम से ही निकला है यह ब्रमांड यह जगत का विस्तार ठीक है इसी को अपरब्रम कहा गया है और जो इससे परे है जो इंद्रिय अनुभूतियों से परे है जो स्रिष्ट है सुक्ष्म है विरार्ट सर्व व्यापी है वह परब्रम उसे ही परब्रम माना गया है संपुर्ण जगत को परब्रम का ही स्वरूप माना गया तो पहले तो यह समझ दो अब पहली मात्रा के ध्यान से संसारी कामना रखने करने वाले प्रत्वी लोग में मनुश्योनी में जनम लेकर साधना करते हैं प्रब्रम को जाने दो मात्राओं का ध्यान करने वाले प्रत्वी लोग पर जनम भी लेंगे और सिद्धियों को भी प्राप्त करेंगे चंद्र लोग को भी प्राप्त करेंगे प्रत्वी लोग चं को प्राप्त्य करते हैं वह ब्रह्म लोक को प्राप्त्य करते एक मातरा करें करें चाहे तीन मातरा करें वह संसार को ही प्राप्त होते हैं मिर्त्यू युक्त ही रहते हैं हमेशा उनका जीवन मिर्त्यू युक्त ही रहता है ठीक है परंतु जो निश्काम भाव से उंकार की उपासना करते हैं और विरंतर करते हैं अभ्यासरत रहते हैं वो निश्य ही ब्रह्म लोक को उस परमात्मा को उस पर्मेश्वर के लिए ही ततः सब्द का प्रयोग वहा पर हुत। लेकिन साथवे स्लोक में महर्शी पिपलाद कहते हैं कि वह ब्रमलोग को प्राप्त करता है वह परमधाम परमेश्वर को प्राप्त करता है वह विलीन होता है मोक्ष को प्राप्त करता है कैवल्ले को प्राप्त करता है ऐसा समझना चाहिए तो यहां ओंकार उपासना का रहस्य बताएगा यह दिपी ओंकार भी ओंकार भी दो रू होगी है मुख से उचारन प्रारवद्व में लियां करते हैं लेकिन धीरे धिरे वह अपने ध्यान की अवस्था में ही उस उंकार से जुड़ जाते वह कहीं बाहर नहीं चल रहा वunt Joining जो अ कर लेते हैं घट में जो तीनोही मात्राओं की उचारन करते हुए शधा से और निश्य ही क्यावल्य हेतु परमधाम हेतु जो उपासना करते हैं तो वो उसको प्राप्त इ Sea L chauffeur लेकिन मिर्थ्यो लोके संसार में संसारी कामणा से इससका प्रयास करने वाले लोग निश्य ही मृट्व लोक में ही रहते हैं और मिरत उनको प्राप्त होती है मirt उनको मिलती है ठीक है लेकिन वह जो निश्काम अभावना से कर रहा था ओंकार की साधना वह परामधाम को प्राप्त करता है आवागवन से मुक्त होता ऐसा को करने करने में बड़ी बड़ा अंतर है ना मित्रों एक बास है कि रावन ने भी तपस्या की ती कुम्भकरं ने भी तपस्या की थी गुंभकर करने पूंभकर तो रावन का उड़्िश्य था पूरे संसार पूरे ब्रहाण्ड पर अपना अधिकार प्राप्ति करना तीनों लोगों पर विजय प्राप्ति करना अमर्ता को अमर हो जाना रावन अमर होना चाहता कभी मरे ही ना इस उद्धिश्य से तपस्या कर रहा था पुम्ब करन इंद्रानी को प्राप्त करना चाहता था इंद्र की गद्धी को प्राप्त करना चाहता था विवीशन थे जो निश्काम थे जिने प्रभू की सेवा चाहिए थे जि इसी लिए निश्काम भावना से ही करना चाहिए ऐसा उपदेश भी यहां से प्राप्त हो जाता है ओम की उपासना अगर ओंकार की उपासना करनी है तो ठीक तो जिग्यासू यह तो अप्लोडेड प्रीमियर वीडियो था आपने जो अभी देखा यह कोई लाइव सेशन तो था नहीं कि आपके हम कमेंट्स पढ़ पाएं यहां पर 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 व्यस्तता वस इस वीडियो को अप्लोड इस प्रकार से करना पड़ा है तो इस समय तो नौ बज़े तो लाइव ही आत तो चलिए विराम लेते हैं फिर भी आप कमेंट में अपने प्रशन पूछे जो भी आपके प्रशन वो यहां जरूर पूछे आगे आने वाले व्याख्यानों में उनका उत्तर दिया जाएगा उन पर चर्चा किया जाएगा अगर आपका प्रशन उसे योग गिल लगा कि ह प्रशन भी पूछना उस धंक से चाहिए चलिए विराम देते हैं और विदा लेते हैं आप सभी से आप सबीए का बहुत बहुत अभात जुड़ने के लिए जुड़े और लाब उठाएं स्वेम लभान्वित हो और समाज को भी लभान्वित करें स्वेम जागरित हो समाज समाज को भी जागरित करें खुद जाग कर ही हम दूसरों को जगा सकते हैं तो ऐसा विश्वास रखकर स्वेम जाकर जरूर समाज को जागरित करें सनातन धर्म की विचारधारा किस और हमें ले जाती है या हमें समझ में आएगा इस चैनल के माध्यम से चली तो यहीं विराम देदें बहुत बहुत आभार आप सभी का धन्युक्त